हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir पे। दोस्तों, आज आपको एक अपडेट से रूबरू कर दें कि शिक्षा विभाग के ओर से वैसे तो बड़ी से बड़ी अपडेट या लेटर हमेशा जारी कर दी जाती है, लेकिन शिक्षा विभाग के द्वारा कभी भी शिक्षक बहाली या शिक्षा मंत्री जो हमेशा बोलते हैं कि 2023 नियुक्तियों का वर्ष होगा, उस पर कोई भी सवाल ऑथेंटिक रूप से कोई भी लेटर पब्लिश नहीं होता है। ऐसे में साथियों, आज भी एक जानने वाली बात यह होगी कि आखिर अगले जो कैबिनेट बैठक होने वाली है, जो अभी एक नया डेट इशू किया गया है, क्या उसमें सातवीं चरण शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए कोई खबर आ सकती है? तो इस पर विशेष चर्चा करेंगे। आगे जो कैबिनेट बैठक होने वाली है, इसमें अगर कोई खबर नहीं आती है तो इसके बाद का जो प्लानिंग है, हम सातवीं चरण शिक्षक अभ्यर्थी संगठन के द्वारा क्या कुछ है, इसमें आपका सहयोग का जरूरत है। अगर नहीं करते हैं तो वैसे ही सातवीं चरण शिक्षक बहाली जिस तरह अभी फंसी हुई है, हमेशा के लिए फंसी रह जाएगी। और आप विगत वर्ष जैसे गुजारते आए हैं सातवीं चरण शिक्षक बहाली नोटिफिकेशन के इंतजार में, वैसे ही इंतजार करते रहिएगा। साल बीतता रहे, प्रतिदिन सीटेड अभ्यर्थी पास होते रहेंगे, भीड़ संख्या बढ़ती रहेगी और जिसका कम मेरिट है उसका बहाली नहीं होगी। तो साथियों, यह आप समझ सकते हैं, यह केवल आपके वजह से, जी हाँ, आप जो वीडियो देख रहे हैं आपके वजह से बहाली नहीं आ रही। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं आप समझ रहे होंगे, क्योंकि पिछले टाइम जो आंदोलन की गई थी उसमें अभ्यर्थियों की संख्या जो थी बहुत ही कम, ऐसा अनुमान लगाया गया था उससे बहुत ही कम। तो साथियों, आपको बता दें एक बार फिर से हमारे जो साथी हैं उनके द्वारा पटना चलो का नारा लगाते हुए एक डेट तय किया गया है, वह है छब्बीस चार दो हज़ार तेईस। जी हाँ साथियों, आपने सही सुना। आपके सामने एक पोस्टर दिख रहा होगा जिसमें दिव्यांग शिक्षक अभ्यर्थी संघ के द्वारा एक कदम, एक पहल कहे तो एक अच्छा तरीका अपनाया गया और इसमें आप तमाम बिहार के जितने भी सीटेड btet पास अभ्यर्थी है इसमें सहयोग होइए। और सातवीं चरण शिक्षक बहाली का नोटिफिकेशन जब तक नहीं आ जाती है तब तक हम लोग को संघर्ष करते रहना है। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आप समझ सकते हैं जिस तरह से आपने साल गुजारा है ठीक वैसे ही गुजारते रहिएगा। चलिए अब बात करते हैं आगे। वैसे तो इस लेटर को हम नहीं दिखाना चाहते थे, लेकिन फिर भी आई है खबर तो आपको हम थोड़ा सा दिखा देते हैं, क्योंकि आपको एक अपडेट देना था कि अभी दिव्यांग शिक्षक संघ के द्वारा एक पहल अपनाया जा रहा है, इसमें आपकी सहयोग की ज़रूरत है। इसी के क्रम में यह भी समझ लीजिए कि साथियों, मंत्रिमंडल सचिवालय की ओर से बिहार सरकार के द्वारा एक लेटर पब्लिश किया जाता है। इसमें बताया जाता है कि फिर से एक कैबिनेट की जो बैठक है वह माननीय मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और सभी जो मंत्रीगण हैं विभिन्न विभाग के, उसके साथ अन्य कई मंत्री को, है ना, अन्य कई विभाग को यह लेटर भेजा गया। और इसमें बताया गया कि एक फिर से जो कैबिनेट की बैठक है, मीटिंग है, वह बुलाई जा रही है। कब, आपके सामने यहाँ पर डेट दिख रहा होगा, जिसमें लिखा गया है कि निर्देशानुसार दिनांक दस चार दो हज़ार तेईस सोमवार को अपराह्न दो बजे से मंत्रिपरिषद की बैठक मुख्य सचिव स्थित मंत्रिमंडल कक्ष पटना में होगी। ऐसे में देखिए साथियों, जब भी कैबिनेट की बैठक होती है विभिन्न एजेंडों पर मोहर लगता है जिसका कोई मतलब नहीं होता है, लेकिन जो मुख्य मुद्दा है सातवें चरण शिक्षक का बहाली, उस पर कोई भी बात या नियमावली को लेकर नहीं की जाती है। तो फिर से अभ्यर्थी इंतजार में लग गए हैं कि आखिर सातवें चरण शिक्षक का बहाली को लेकर कोई अपडेट आएगी, लेकिन निश्चित रूप से आपको हम फिर से बता दें कि कोई कुछ ऐसा नया नहीं होगा इस भी कैबिनेट बैठक में। तो साथियों, हम आपको बता दें, एक बार सरकार को थोड़ा सा जगाने के लिए आप इसी लेटर को लीजिए और ट्विटर पर जाके ट्वीट कीजिए कि सर प्लीज़ इस कैबिनेट बैठक में जो 10 तारीख को होने वाली है उसमें सातवें चरण शिक्षक का बहाली का नोटिफिकेशन को लेकर जो नियमावली तैयार है कम से कम उसको पब्लिश कर दीजिए। आप ट्वीट करते वक्त उसमें ज़रूर टैग कर दीजिएगा माननीय मुख्यमंत्री को, उप मुख्यमंत्री को, जो प्रोफेसर चंद्रशेखर यादव हैं शिक्षा मंत्री, उनको टैग कीजिएगा और अन्य कई मंत्री को टैग करते हुए यह लिखिएगा कि 10 तारीख को जो कैबिनेट बैठक होने वाली है उसमें कम से कम नियमावली पब्लिश कर दीजिए, ताकि हम अब शिक्षक अभ्यर्थी जो भी सातवीं चरण शिक्षक बहाली को लेकर लंबे वर्षों से इंतजार करते आ रहे हैं, कम से कम उनकी जो इंतजार है वह खत्म हो सके। तो ऐसे में साथियों, मैं ऐसा करता हूं कि आप मेरी बात को समझ गए होंगे और सातवीं चरण शिक्षक बहाली को लेकर जो भी अपडेट आती है अपने चैनल के माध्यम से हमेशा बताते हैं। वैसे भी गलत खबर या कोई भी फालतू का वीडियो आप तक हम नहीं पहुंचाते हैं। वैसे मैं अपने चैनल पर अभी लगातार वीडियो नहीं डाल रहा हूं क्योंकि वह कोई ऐसी अपडेट आती ही नहीं है। इसी कारण साथियों आप हमारे साथ बने रहें और आपको हम हमेशा ऑथेंटिक डाटा देते रहेंगे। थैंक यू साथियों, वीडियो में अभी तक बने हैं तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।